बच्चों, मैं Manilata Pachanot, Assistant Professor, Government Girls College Bundi से आज आपको श्रीमद् Bhagwat Geeta के द्वितीय अध्याय के कुछ श्लोकों का अध्ययन कराऊंगी। इस श्लोक में हम सबसे पहले श्लोक नंबर नौ पढ़ेंगे, जिसमें विषाद युक्त अर्जुन की स्थिति प्रकट करते हुए संजय धृतराष्ट्र के समक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं वो श्लोक में बताया गया है कि एवं उक्त्वा हृषीकेशं गुणाकेशः परन्तपः न योत्स्य इति गोविंदम उक्त्वा तूष्णीं बभूव। संजय बोले, क्या बोले धृतराष्ट्र के समक्ष संजय संजय कि परंतप है, हे शत्रुतापक धृतराष्ट्र, एवं ऐसा उक्त्वा कह करके गुणाकेश है, निद्रा को जीतने वाले अर्जुन हैं, इस प्रकार से कहकर, क्या कहकर कि न योत्स्य मैं युद्ध नहीं करूंगा, ऐसा हृषीकेशम अंतर्यामी गोविंदम भगवान गोविंद से न योत्स्य मैं युद्ध नहीं करूंगा इति ऐसा है साफ साफ उक्त्वा अर्थात कह करके तूष्णीम बभूव अर्थात चुप हो गए। तो एवं उक्त्वा हृषीकेशम गुणाकेश है परंतप, इस प्रकार से इस प्रकार से अंतर्यामी गोविंद को और जो श्री कृष्ण जो अर्जुन है वो इस प्रकार से कह के कि न योत्स्य इति कि मैं युद्ध नहीं करूंगा, इस प्रकार से गोविंद को कह करके और जो अर्जुन है वो चुप हो गए। अगला श्लोक देखो। तमुवाच हृषीकेशं प्रहसन् इव भारत सेनयोर उभयोर मध्ये विषीदन्तम इदं वचः। फिर शोक संतप्त अर्जुन को देख करके भगवान श्री कृष्ण प्रतिक्रिया, भगवान श्री कृष्ण की यहाँ पर प्रतिक्रिया वर्णित की गई है कि वो श्री कृष्ण जो है वो अर्जुन को देख करके क्या कहते हैं। तो हे भारत, हे भरत वंशोद्भव धृतराष्ट्र, उभयो सैन्यो दोनों सेनाओं के मध्य अर्थात मध्य भाग में विषीदंतम अर्थात विषाद करते हुए, दुखी होते हुए, यहाँ पे अर्जुन विषाद कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने परिवार वालों के साथ युद्ध नहीं करना चाहते। तो तम ऐसे उस अर्जुन के प्रति प्रहसन एवं हंसते हुए ऋषिकेश, भगवान ऋषिकेश, भगवान जो कृष्ण है वो इदम यह वच है उवाच है, ये आगे जो आगे जो श्लोकों में कहे जाएंगे उस प्रकार के वचन को बोले। तो तम उवाच हृषीकेश प्रहसन ये भारत है, ऋषिकेश भगवान श्री कृष्ण है वो हंसते हुए भारत यानी भरत वंशोद्भव धृतराष्ट्र उससे श्री कृष्ण भरत वंशोद्भव धृतराष्ट्र दोनों सेनाओं के मध्य में अपने विषाद करते हुए अर्जुन से इस प्रकार के वचन बोले, जो कि दोनों सेनाओं के मध्य में विषाद करते हुए खड़ा था। तो उस श्री कृष्ण से और उस उस अर्जुन से श्री कृष्ण ने इस प्रकार के वचन बोले। यहाँ पे अनुष्टुप छंद का प्रयोग किया गया है। आगे के श्लोक में देखो क्या बोलते हैं वो। भगवान उवाच, भग, भगवान क्या कहते हैं कि अशोच्यान अन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासून गता असूश्च नानुशोचन्ति पंडित है पंडितः। तो अर्जुन के शोकम अपाकर्तुम अर्थात शोक को दूर करते हुए भगवान श्री कृष्ण उपदिशति उपदेश देते हैं। क्या उपदेश देते हैं कि त्वम अशोच्यान, तुमने शोक न करने योग्य का अन्वशोक शोक किया है, अर्थात तुमको जो शोक नहीं करना चाहिए था उन बातों का तुमने शोक किया है। और प्रज्ञावादांश विद्वता और प्रज्ञावाद अर्थात विद्वता की बातें करते हो, भाष्य से यानी प्रज्ञावाद की बातें कह रहे हो। गतासून जिसके प्राण चले गए हैं उनके लिए, और अगतासून जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए पंडिता पंडित लोग न अनुशोचंती शोक नहीं करते। तो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से क्या कहते हैं कि तू न शोक करने योग्य मनुष्यों यानी भीष्म आदि जिसके लिए तू शोक करना चाहता है उनके लिए तू शोक कर रहा है, जिनके लिए शोक तुझे करना ही नहीं चाहिए, तथा ज्ञानियों के जैसे वचनों को कहता है। किंतु जिनके प्राण चले गए हैं मृत मनुष्य और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए ज्ञानी जन कभी भी शोक नहीं करते।